नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका आयुर्वेद पर आधारित हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम स्वस्थ विचार में। मैं हूं आपके साथ आपका साथी विकास। दर्शकों, स्वस्थ विचार कार्यक्रम एकमात्र ऐसा कार्यक्रम है जिसकी वजह से आपको अपने आप को स्वस्थ रखना भी एक चुनौती बनता जा रहा है आजकल के इस दौर में, क्योंकि जहां हमारे पास एक ओर प्रदूषण से भरा वातावरण है, वहीं दूसरी ओर शुद्धता के नाम पर हमारे पास कुछ भी नहीं है। पानी भी हमें साफ करके पीना पड़ता है, भोजन भी हमें शुद्ध नहीं मिलता। तो ऐसी परिस्थितियों में भी अपने आप को स्वस्थ रखना, अपनी तंदुरुस्ती को बरकरार रखना एक चुनौती से कम नहीं है। लेकिन ये सब चीज़ें आप कैसे कर सकते हैं वो हम इस कार्यक्रम के माध्यम से आप तक पहुंचाते हैं और इन सभी विषयों में हमारा मार्गदर्शन करते हैं जाने माने आयुर्वेद के ज्ञाता गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। चलिए सबसे पहले गुरुजी का स्वागत करेंगे, कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। गुरुजी नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम में रोजाना हम एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। हर रोज आपके लिए एक नया विषय लेकर आते हैं, एक नए रोग के बारे में चर्चा करते हैं और उसके उपचार, समाधान, वो सारी चीज़ें आपको बताई जाती हैं ताकि आप से संबंधित यदि वो समस्या है तो आप उसको घर बैठे भी दूर कर सकते हैं। और जिन दर्शकों को आ, समस्या नहीं भी होती है, लेकिन अपने दैनिक दिनचर्या को यदि सुव्यवस्थित रखें तो कोई भी किसी भी प्रकार की रोग, किसी भी प्रकार की समस्या उनको होगी ही नहीं। ऐसे ही चर्चा में हम आगे बढ़ना चाहते हैं और आज के इस विषय यानी पथरी पर हम बात करना चाहते हैं। अक्सर पथरी की समस्या की वजह से बड़े-बड़े ऑपरेशन तक करने पड़ते हैं। पथरी की समस्या यानी पथरी का दर्द एक बार उठ जाए तो असहनीय होता है, बिना इंजेक्शन बिना ऑपरेशन के उसको ठीक कर पाना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन हम थोड़ी सी यदि सावधानी रखें, थोड़ा सा हम सतर्कता बयां करें, बर्ताव करें अपने साथ, तो यकीनन सारे रोगों को हम दूर कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में और शुरू करते हैं अपने नए विषय पर चर्चा। गुरुजी, जैसा कि हमने कार्यक्रम के शुरू में कहा, पथरी से संबंधित आज हम बात करने जा रहे हैं। पथरी का सीधा-सीधा अर्थ है स्टोन। हमारे शरीर में, पेट में, पित्त में, लीवर के पास, कहीं भी स्टोन जैसी चीजें उत्पन्न हो जाती हैं, पथरी बन जाती है और ऐसे में असहनीय पीड़ा होती है। ऑपरेशन के अलावा और कोई तीसरा सहारा नहीं होता। लेकिन ज़रूरी नहीं कि पथरी निकल भी जाए। ऐसा भी कहा जाता है कि पथरी का ऑपरेशन हुआ, पथरी समाप्त हो गई, उसके बाद फिर से हो गई। तो आखिर पथरी होती क्यों है, क्या है इसके पीछे मुख्य कारण?
देखे, पथरी पत्थर नहीं होता।
जी, कैसे?
जो हम अन्न खाते हैं,
जी।
छना हुआ आटा,
हम्म।
धुली हुई दालें, ब्रेड, बिस्कुट, परांठा, तली हुई चीज़ें और पानी पीते नहीं,
जी।
जहाँ पे जाके टूक बैठ गया वहाँ पे जाके पानी इसको पूरा मिलन ये पत्थर का रूप धारण करता है।
जी।
फिर वहाँ से सरकता नहीं। आज पूरे संसार के अंदर एलोपैथी को मैं बार बार एक ही बात कहता हूँ कि ये सिर्फ बिजनेस है, ये अंग्रेजों की चाल थी कि पैसा लूटो चाहे कैसे भी लूटो।
जी।
हमारे हिंदुस्तान के अंदर जड़ी बूटियों से इलाज किए जाते थे, केमिकलों से इलाज नहीं होते थे, तो उसमें कोई रोग होता नहीं था। यदि हो भी तो उस रोग को जैसे दूध में से मक्खी निकाल के दूध को प्रयोग में ले लेते हैं, ऐसे उस रोग को समाप्त करते थे।
जी।
अब पथरी आपको हो गई, <clears throat> बेथा दर्द है, तो इसके हमारे पास एक नहीं सैकड़ों नुस्खे हैं इसको ठीक करने के।
जी।
परंतु टीवी के माध्यम से मैं आपको वही नुस्खे बताऊंगा जो आपको कहीं से खरीद के लाने पड़ेंगे, आपके घर में है। काले चने और गेहूं के मोटे दाने पच्चीस पच्चीस ग्राम दोनों चीज़ें ले लें, पचास ग्राम हो गई।
जी।
अब इसको हमने चार किलो पानी में इतना उबालना है कि चार किलो पानी का हमने एक किलो पानी रखना। अब एक किलो पानी रखने के बाद इसको छान लेना। छान के ये आप कांच की बोतल के अंदर डालना, प्लास्टिक की बोतल में नहीं डालना, बस इतना ध्यान रखना। और जो गेहूं और चने आपने उबाले हैं इनको आप कूट के पीस के आटे मिला के रोटी बना के खाना। अब इसमें से आपने 50-50 ग्राम पानी हर दो घंटे बाद पीना। 50 ग्राम पीने में भी आपने 15 मिनट लगाने, जैसे गर्म दूध चुस्का लेके पीते ऐसे पीना। एक बार के पीने से आपको जो भयंकर दर्द था वो समाप्त हो जाएगा।
जी।
उसके बाद जब आप दिन में आठ या दस खुराकें ले लेते हैं तो एक महीने में चाहे आपकी पत्थरी 50 एम एम की क्यों ना हो जाए, वो भी समाप्त हो जाती है। चाहे पित्ते में है, चाहे ब्लैडर में है, चाहे गुर्दे में है, चाहे किसी नस के अंदर फंसी है। क्योंकि गेहूं और चना ये दोनों मिल करके जो सूखा हुआ अनाज है जिसका पत्थर बन चुका है, इसको ये पानी उबला हुआ ऐसे तोड़ता है जैसे क्रेशर पत्थर को पीस के बजरपुर बनाती है।
जी।
परंतु एक बात का ध्यान रखना कि आपने जो रोटी खानी है उस आटे को छानना नहीं है, चोकर साथ चाहिए। और इसमें रोटी में आपने गेहूँ नहीं लेनी, इसमें जौ, चना, सोयाबीन, मक्का, मूंग, मोठ, चुलाई और सिंगाड़े, ये अपनी इच्छा के अनुसार कोई भी चीज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बात नहीं कि कौन सी ज़्यादा करनी कौन सी कम करनी, बराबर मात्रा में ले सकते हैं। अब पहले इनको सबको अलग अलग धो के सुखा लें। अब इसमें 50 ग्राम अजवाइन, 50 ग्राम अलसी, 100 ग्राम तिल भून करके इसमें मिला दें।
जी।
अब इस आटे की जो रोटी बनानी है वो आपने आटे को उतना ही लेना जितनी भूख है, फालतू आटा नहीं लेना। और ताज़ी गर्म गर्म रोटी खानी, इसका तरीका है कि आटा आपने सख्त गूंदना और सख्त आटा गूंद करके खुले पानी में उसको रख देना। इतने में आपने दाल सब्जी जो भी चीज़ खानी उसको बना लें। सब्जी या तो छिलके वाली, दालें या तो छिलके वाली। अब इनमें छौंक नहीं लगाना, इसमें काला नमक या सेंधा नमक, आम नमक भी नहीं डालना जो आयोडीन वाला है।
जी।
लाल मिर्च, हरी मिर्च नहीं पर एक काली मिर्च डाल सकते हैं। जीरा, अजवाइन, बड़ी इलायची, दालचीनी, सौंठ पीस करके रख लें। जब आप खाना खाने लगेंगे तो मसाले के तौर पे उसको डाल लें।
जी।
लहसुन, प्याज, अदरक को पीस करके चटनी बना के इसका रस निकाल के तो पानी में मिला के आपने पीना है। खाना खाते समय दो गिलास पानी पीना है। और रोटी जो है हमेशा भूख रख के खानी है। जैसे आपको चार रोटी की भूख है तो आप तीन ही खाएंगे, एक रोटी की जगह खाली रखेंगे आप पानी के लिए और ऑक्सीजन के लिए।
जी।
अब ये लीवर को, पैंक्री को, पित्ते को, गुर्दे को, तिल्ली को ऐसे साफ करता है जैसे गर्म पानी में तेजाब डाल के लोहे का जंग उतारते, ऐसे इनकी सफाई होती है।
जी।
जब हमारा खाया पिया ठीक ढंग से पच जाता है तो पैर के तलुए से सिर के बाल तक का हर एक रोग ऐसे समाप्त होता है जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। और इस नुस्खे से मैंने एक दो या दस पंद्रह की पथरी नहीं तोड़ी है, मैंने इसमें कम से कम ढाई तीन लाख की पथरियाँ तोड़ी हैं, जिनको डॉक्टर ने तीन तीन चार चार ऑपरेशन करने के बाद फिर पथरी बन जाती थी। परंतु जब से उन्होंने मेरा फार्मूला आजमाया, आज वो कभी फ़ोन आए भी तो एक ही बात कहते हैं कि स्वामी जी आपने हमें जीने का रास्ता बता दिया और आज हम सुखी हैं, जो हमें गाढ़े खून पसीने की कमाई डॉक्टरों को लौटानी पड़ती थी वो बच गई। तो मैं तो टीवी के माध्यम से एक ही बात बार बार कहता हूँ कि स्वस्थ विचार आश्रम का प्रोग्राम किसी डॉक्टर हकीम वैद्य से नहीं मिलता। नाड़ी परीक्षण के लिए जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहना। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना, दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT scan, x-ray, ultrasound, ECG, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाती है। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाती है वो सब दवाइयाँ दी जाती हैं। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। ये दवाइयाँ अंदर जाके ऐसे काम करती हैं जैसे एक बंजर ज़मीन पे नमी दे के उसमें हरियाली छा जाती है, ऐसे नसों के अंदर का कचरा निकल जाता है और रोगी रोग मुक्त हो जाता है।
मेरा नाम है यशपाल सिंह। मैं पाली ज़िले से राजस्थान से फालना गांव से आ रहा हूँ। पहले मैं फालना गांव में रहता था, तब मेरे को पथरी का प्रॉब्लम था। मैंने दो तीन बार सोनोग्राफी भी करवाई थी फालना में ही। वहाँ पे बोला था कि पथरी दोनों किडनी में है। वहाँ से मैंने अहमदाबाद गया, अहमदाबाद इलाज करवाया। वहाँ मेरा कम से कम चार से पाँच साल इलाज चला, लेकिन पथरी में मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फिर वहाँ पे मेरे को ऐसा बोला कि ऑपरेशन करना पड़ेगा तो पथरी निकलेगी। फिर मैंने वहाँ पे ऑपरेशन करने के लिए बोला था। पहले जब पहले ऑपरेशन करने का बोला था तब बोला नहीं मेरे को कि तेरे को दूसरी बीमारी भी है एक और, और मेरे को ऐसे अंधेरे में रखा। फिर जब ऑपरेशन करने की बारी आई तब बोला कि तेरे को हेपेटाइटिस बी भी है, और हेपेटाइटिस बी में जो भी टूल्स यूज लेते हैं वो यूज नहीं कर सकते, वापस फेंकने पड़ते हैं, क्योंकि ये रोग एक चेतक चेपक बीमारी है जो एक दूसरे को फैल जाती है। ठीक है। तो इसके बाद मैंने वहाँ बॉम्बे गया। बॉम्बे जाने के बाद मेरे जिया जी हैं, वहाँ उनके पास गया, उनके मित्र थे, वहाँ पे गया बॉम्बे। वहाँ पे बताया तो उन्होंने मेरे को लीवर का बोला कि लीवर प्रॉब्लम इसका है, और लीवर प्रॉब्लम मेरे को एक साल से हो रहा था, और डॉक्टर मेरे को इंजेक्शन लगा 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 के मेरे को लीवर लीवर ख़राब कर रहे थे। कंटिन्यू बुखार रहता था, ऐसा नहीं कि बुखार आज चला गया गोली लेने से, या बहुत बार हॉस्पिटल जाता था तो एक दो दिन के लिए उतर जाता था इंजेक्शन लेने से, लेकिन कुछ रह ऐसा नहीं कि पूरा चला गया, वापस आ ही जाता था बुखार।
कितने साल से था इसे?
ये बुखार मेरे को था चार साल, चार पाँच साल से।
और फिर मैंने टीवी पे प्रोग्राम देखा बाबा जी का, तो यहाँ बाबा जी के यहाँ आया तो बाबा जी ने मेरे को बोला कि इसका लीवर बचपन से ही ख़राब है और इसको अभी मैं जो कहता हूँ वह इलाज कराओ। तो मैंने बाबा जी का इलाज लिया और आज दो महीने से मैं छुट्टी पे हूँ, घर पे, दुकान पे नहीं जा रहा हूँ, लेकिन डेढ़ महीने की दवाई लेने से ही मेरे को फ़र्क पड़ गया। बुखार एक तो पूरा चला गया, खांसी बिल्कुल नहीं, कफ आता था वो नहीं आता है, पथरी का दुखावा होता था वो भी बंद हो गया बिल्कुल। पहले हेपेटाइटिस की वजह से जो प्रॉब्लम होती थी मेरे को कि खुजली आती थी शरीर में, जो इन्फेक्शन होते ब्लड के अंदर, उसकी वजह से तो मेरे को खुजली भी आती थी, वो अभी सब नहीं होता है।
तो वो सब अब नहीं होता। डेढ़ महीने से अभी कुछ मतलब ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं।
डेढ़ महीने से कुछ नहीं।
पंद्रह साल से तबीयत ख़राब ही मेरी, अब आने के बाद में इतनी शुगर हो गई है, गुर्दे भी ख़राब हो गए। यू यूपी का रहने वाला हूँ, ज़िला संभल का। अब यहाँ सबसे पहले दिल्ली बतरा में तीन दिन दिखाया, आईसीयू में रखा रहा, उसके बाद में मजीदिया में दिखाया और राम लोहिया में सोलह दिन इलाज चला मेरा। तीन दिन मेरी डायलिसिस हुई, उसके तीन दफ़े डायलिसिस हो गई मैं, उसके बाद में सबने मना कर दिया। फिर आन के एक हमारे मिलने वाले रिश्तेदार, उन्होंने बताया उनके पैर ख़राब हो गए, बाबा के यहाँ उनके पैर सही हो गए। उन्होंने कि मैं एक दफ़ा बाबा जी को और दिखा दो, एक दफ़े दिखा के देख लो। हम आ गए वहाँ को। उसके बाद में दो दो तीन तीन दिन मुझे लेके के, के मैं लेटरिन में लेके जाते हर जगह आज भी, और पूरा सब सूझ गया। बाबा ने फिर लेप करवाया मेरे लिए दस पंद्रह दिन। उसके बाद में फिर बिल्कुल पेट मेरा सही हो गया, कपड़े बिल्कुल ढीले हो गए। उसके बाद में आज क्या क्या मैं चल फिर रहा हूँ मैं।
आगे बढ़ते हैं अपने सवालों की ओर और, और जो दर्शकों ने हमें मैसेजेस भेजे हैं, पहला सवाल हम ले रहे हैं, रामकिशोर जी हैं मंदसौर से, और ये पूछ रहे हैं, शुरू में इनकी जो कान थी उसकी जो श्रवण शक्ति थी वो ठीक थी, लेकिन समय बीतने के बाद लगभग जब ये पंद्रह वर्ष के थे तब से लेकर अब तक, और अब इन्होंने अपनी उम्र बताई है बत्तीस वर्ष, कान से सुनना लगभग लगभग बिल्कुल बंद हो चुका है।
आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आश्रम में आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना, दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाए। उसमें जो भी कमियां आपके शरीर के अंदर पाई जाएंगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। जब ये दवाइयाँ आप खाएंगे, आँख में, नाक में, कान में डालेंगे तो पंद्रह दिन में आपकी कम से कम पच्चीस से तीस परसेंट कान में सुनने की शक्ति बढ़ जाएगी। महीने डेढ़ महीने में आपकी पूरी स्मरण शक्ति आ जाएगी। यदि एक सुई भी नीचे गिरती है तो उसकी भी आवाज़ कान में आएगी, क्योंकि कान के अंदर नजला सूख जाए तो इसका इलाज पूरे संसार में मेडिकल साइंस के पास नहीं है, आयुर्वेद यूनानी होम्योपैथी के पास नहीं है। परंतु swasth vichar एकमात्र ऐसा आश्रम है, ना तो यहाँ रोगी बोलता है मुंह से कि मुझे तकलीफ है, ना कागज पत्र दिखलाना पड़ता है, ना ही किसी किस्म का टेस्ट किया जाता है। यहाँ का नियम है कि जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक जो भी रोग मिलता है दवाइयाँ दी जाती हैं। यदि इन दवाइयों को नियम से लेते हैं, परहेज करते हैं, जिस दिन रोगी आश्रम में आता है उसी दिन दस परसेंट आराम तो जरूर मिलता है।
गुरु जी, मैं जानना चाहूँगा कि जैसा कि हमने अक्सर सुना है कि जो इस तरीके के रोगी होते हैं या तो बचपन से श्रवण शक्ति क्षीण होती है या कोई हादसा होने के बाद आवाज़ चली जाती है, लेकिन अपने आप धीरे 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 करके जो इस तरीके से जो आवाज़ जाती है, क्या उसकी वजह को माना जा सकता है?
देखिए, आंख, नाक, कान,
जी, जी,
इनका कनेक्शन एक है।
हम्म,
नजला कान में गया तो कान की आवाज़ गई,
जी,
आंखों पे आया तो आंखों की ज्योति गई, और नाक में आया तो मांस फूल गया,
हम्म,
और यही दांतों में या गले में गया तो दांत गए।
जी।
जिस साइड को नजला भागेगा, फालतू होगा, वही साइड कंडम हो जाती है। परंतु swasth vichar में हर एक रोग को ऐसे समाप्त किया जाता है जैसे जलती अग्नि में पतंगा नष्ट होता है।
दर्शकों, हमारे इन कार्यक्रमों में जो नुस्खे और उपचार बताए जाते हैं, जिनको आप जानते हैं, जिनको आप और अच्छे से समझना चाहते हैं, तो YouTube के ज़रिए आप हमारे इन कार्यक्रमों को देख सकते हैं। हमारा YouTube चैनल स्वस्थ विचार सेहत की बात, इस YouTube चैनल को आप सर्च करें, सब्सक्राइब करें और इन कार्यक्रमों को ज़रूरतमंदों तक शेयर ज़रूर करें। फिलहाल वक्त इशारा कर रहा है विराम देने का। गुरुजी, आप हमारे स्टूडियो में आए, कीमती मार्गदर्शन दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। दर्शकों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, निरोगी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम आपसे लेंगे इजाज़त। अगले अंक में आपसे फिर होगी मुलाकात एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।